कि इसका अर्थ है कि पार्टी के अंदर और सरकार में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है।
JMM तो करे, BJP क्या करना चाहती है इसका तो खुलासा करे। क्या हेमंत जी को बिहाइंड द बार भेजना चाहती है या ऐसी सिर्फ अफवाह उड़ा के रखना चाहती है? नमस्कार, नई साल की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। झारखंड में नए साल के पहले दिन ही एक बहुत राजनीतिक फेरबदल हुआ है। कल तक जो कांग्रेस में थे और 19 में JMM में आकर डॉक्टर सरफराज अहमद गांडे से विधायक बने, एक साल पहले ही विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया और स्पीकर ने मंजूर भी कर लिया। अब जितनी मुंह उतनी बात सुनने को मिल रही है। कोई इस इस्तीफे को भविष्य का में उठाया गया कदम बताया जा रहा है। हमारे साथ BJP के नेता dipak prakash जी हैं। दीपक जी, आप तो राजनीति में आप भी एक तरीके से बूढ़े ही हो गए, ये इस कदम को क्या माना जाए?
देखिए
ये दीपक जी के लिए खुशखबरी वाला कदम है या है, मतलब नॉर्मल है?
देखिए पांडे जी, राजनीति में कोई बूढ़ा नहीं होता है, अनुभव होता है। लंबे समय से राजनीति में है और राजनीति में हर लोग अपने अनुभवों के आधार पर युवा ही होता है। जिस प्रसंग की जिस प्रसंग की आप बात कर रहे हैं, जिस विषय की बात कर रहे हैं, सबको ही आज पूरे झारखंड में ये विषय चर्चा का विषय है कि सरफराज अहमद गांडे विधानसभा के सम्मानित विधायक थे, उन्होंने इस्तीफा दिया। ये दूसरे शब्दों में कहें तो एक आज एक राजनीतिक घटना झारखंड में घटी है, लेकिन ये jharkhand mukti morcha के आंतरिक मामले हैं क्योंकि वो jharkhand mukti morcha के विधायक थे। लेकिन इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं, लेकिन इतना जरूर बोलना चाहता हूं पांडे जी कि इसका अर्थ है कि पार्टी के अंदर और सरकार में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और ये अच्छी स्थिति नहीं मानी जा सकती है कि एक विधायक पाँच साल वाल के लिए चुनाव जीत कर आता है और बीच में वो रन छोड़ की तरह रन छोड़ करके भागता है। तो इसका अर्थ है कि रन छोड़ा है कि छुड़वाया गया है, ये राजनीतिक भविष्य के गर्भ में।
लेकिन लोग तो कह रहे हैं कि आपकी डर की वजह से ये सब स्टेप उठाया जा रहा है। मुख्यमंत्री तो सीधा आरोप लगाते हैं कि भाजपा जो कहती है ईडी वही करती है। तो लिहाजा माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री अब ये मानकर चल रहे हैं कि कोई उनके साथ अप्रिय घटना घटेगी, इसलिए लिहाजा वो सत्ता अपनी पत्नी को हस्तांतरित कर सकते हैं, इसलिए उनके लिए एक सेफ सीट खोज कर रखा गया है।
देखिए, ये सारी चीज़ें हाइपोथेटिकल है, भविष्य के गर्भ में छुपा हुआ है और राजनीति में अगर मगर परंतु नहीं चलता है। राजनीति में परिस्थितियां जैसी आती हैं उसके अनुकूल पक्ष या विपक्ष अपनी रणनीति तैयार करता है। इसलिए समय का इंतजार करना चाहिए। उनके उठाए हुए कदम के हम सब लोग इंतजार में क्या करना चाह रही है ये सरकार और हेमंत सोरेन जी। उसके बाद पार्टी भी हमारी एक सामूहिक नेतृत्व वाली पार्टी है, केंद्रीय नेतृत्व वाली पार्टी है, उसके अनुकूल भी भारतीय जनता पार्टी अपनी रणनीति तय करेगी।
JMM तो करे, BJP क्या करना चाहती है इसका तो खुलासा करे। क्या हेमंत जी को बिहाइंड द बार भेजना चाहती है या ऐसी सिर्फ अफवाह उड़ा के रखना चाहती है? क्या करना चाहती है BJP को स्पष्ट करना चाहिए।
देखिए, इसका मतलब है कि हेमंत सोरेन जी डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं और इसीलिए कानून को धत्ता बताने का काम वो लगातार कर रहे हैं। जो न्यायप्रिय होता है, जिसके हृदय में निष्कलंक होता है, वह कानून का सामना करता है, कानून से न्याय की उम्मीद करता है और न्याय प्राप्त करता है। लेकिन आप पहले दिन से ही कानून को धत्ता बताने का काम कर रहे हैं एक मुख्यमंत्री के तौर पर, जिन्होंने संविधान की शपथ ली थी। इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला नहीं है, बल्कि पूरी दाल काली है। इसलिए डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं और कानून के विरुद्ध उन्होंने कुछ काम किया होगा, ऐसा मैं मानता हूँ। इसलिए वो कानून का सामना, एजेंसी, जांच एजेंसी का सामना करने में सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं, पलायन कर रहे हैं।
आखिरी सवाल है, JMM कहती है कि जब दीपक जी चिल्ला चिल्ला के कहते थे कि सीएम रहते कोई अपने नाम से माइंस लेता है क्या, बोले उसमें न्यायालय कह दिया कि कोई मामला नहीं बनता, लिफाफा भेजने वाले खोलने वाले खुद चले गए, खुल गए यहाँ से।
देखिए, मैं
तो इस तरीके के बोले जो आरोप लगा रही है भाजपा वो सही है कि नहीं है ये तो न्यायालय तय करेगा कि जज भी अब भाजपा ही हो गई कि तो तय कर दे रहे कि आरोपी है, सज, सजा होनी चाहिए। बोले क्यों?
देखिए, निश्चित है न्यायालय का निर्णय का सम्मान हम भी करते हैं और सबको करना चाहिए, लेकिन वो न्यायालय का अंतिम निर्णय नहीं है, सर्वोच्च न्यायालय भी है। जिस प्रकार से जिन परिस्थितियों में निर्णय हुआ है वह झारखंड की जनता जानती है। हम न्यायालय का सम्मान करने वाले लोग हैं और उसके ऊपर भी सर्वोच्च न्यायालय है, अपील की जा सकती है।
तो BJP उसमें क्या इंटरवेनर बन के अपील करेगी या BJP करवाएगी?
निश्चित तौर पे हम तो चाहेंगे जिन्होंने न्याय मांगा था, अन्याय का सामना किया था, अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई न्यायालय में लड़ी थी, वो जरूर जाना चाहिए उनको सुप्रीम कोर्ट में।
शुक्रिया। हर चीज़ भविष्य पर टिका है, भविष्य में ऐसा होगा तो ऐसा होगा, ऐसा होगा तो ऐसा होगा, लेकिन ये सीट खाली करा कर रखना, ये माना जा रहा है कि भविष्य मुख्यमंत्री देख रहे हैं, उनके पक्ष में नहीं है। लेकिन राजनीति में हर पल परिस्थितियां बदल जाती है और उसके अनुसार निर्णय भी हर पल बदल जाते हैं। नया साल क्या लेकर आएगा झारखंड की राजनीति में, वो भी हम आपको सबसे पहले दिखाएंगे। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.